Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे PAIN KILLER MEDICINES के बारे में और सीखेंगे उनका बेसिक यूज़, कौन से अलग अलग कंडीशंस के अंदर आप ये PAIN KILLER MEDICINES को यूज़ कर सकते हैं। साथ में जानेंगे उनके SIDE EFFECT और प्रॉपर जानकारी देंगे आपको ये वीडियो लेक्चर के अंदर एकदम सरल भाषा में। तो PAIN KILLER के जिनको हम दर्द निवारक दवाइयाँ कहते हैं, तो जानते हैं उनके बारे में डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in two lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL को, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप पर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए कि PAIN KILLER MEDICINES को एनाल्जेसिक भी कहा जाता है, कि जैसे यहाँ पे टाइटल है एनाल्जेसिक, तो एनाल्जेसिक मतलब कि ऐसी दवाइयाँ कि जो पेन किलर्स के तौर पे काम करते हैं और उनका मेन कॉन्सेप्ट होता है एनाल्जेसिया अचीव करना। एनाल्जेसिया कि जिसको हम सिंपल समझे तो रिलीफ फ्रॉम पेन, कि जब भी हमारी बॉडी के अंदर अलग अलग पेन्स होता है, पेन होता है, पेन सेंसेशंस वगैरह होता है, तो उसमें से रिलीफ देने का काम करता है ये मेडिकेशंस की, जिनको इसीलिए कहा जाता है पेन को किल करने वाली medicines, that is pain killer. Analgesic drugs act in a various way on a peripheral and central nervous system. अब यहाँ पे जो बात है कि ये एनाल्जेसिक दवाइयाँ जो हम कहते हैं PAIN KILLER दवाइयाँ है, तो वो काम कैसे करती है, तो जो हमारा नर्वस सिस्टम है कि जिससे हमें अलग अलग सेंसेशन होते हैं कि जब हमारी नर्वस सिस्टम अच्छे से काम करती है तभी हमें हमारे बॉडी के कौन से एरिया के अंदर पेन हो रहा है, कहाँ पे पेन हो रहा है, वो तब भी पता चलेगा कि ये न्यूरॉन्स जो है वो अच्छे से काम कर रही है, नर्वस सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है। और समझो कि नर्वस सिस्टम अच्छे से काम नहीं करता तो उस वक्त हमें पेन के सेंसेशन नहीं होते। तो एनाल्जेसिक दवाइयाँ क्या करती है कि स्पेशली अफेक्ट करती है ये नर्वस सिस्टम के ऊपर, और दोनों टाइप की नर्वस सिस्टम की, चाहे वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है या फिर पेरिफेरल। और जो पेन के सेंसेशन जो हमारे ब्रेन तक जाते हैं कि जिससे हमें पता चलता है, तो उसको कम करके अपनी एक्शन देती है। They are distinct from anaesthetics which temporarily affect and in some instances completely eliminate the sensation. कि एनेस्थेटिक्स दवाइयों से ये पेन किलर्स कंप्लीटली अलग है, because जो एनेस्थेटिक्स जो हम की बात करें तो जो एनेस्थेटिक या फिर जो एनेस्थेसिया जो कहा जाता है वो शॉर्ट टाइम के पीरियड के लिए ही दी जाती है कि जब पेशेंट्स की कोई सर्जरी वगैरह होती है तो उस वक्त टेम्पररी पेन सेंसेशंस को कम करने के लिए एनेस्थेटिक्स जो है वो दिए जाते हैं कि उस जब तक सर्जरी होती है, कोई ऑपरेशन होता है, तब तक पेशेंट को कुछ पता ना चले, इसलिए एनेस्थेटिक्स दिए जाते हैं। बट ये जो PAIN KILLER है वो आपको काफ़ी लंबे समय तक जो पेन होता है उसमें से रिलीफ देता है और यहाँ पे पेशेंट को अनकॉन्शियस करने की ज़रूरत नहीं है, प्रॉपर जागृत अवस्था में ही पेशेंट जो है वो पेन में से जो है वो कम्प्लीटली रिलीफ उनको मिलता है। तो how they work, किस तरह से ये काम करते, तो different pain killer work in a different way, कि अलग अलग PAIN KILLER का काम अलग अलग तरीके से होता है कि जैसे कि कोई non steroidal anti inflammatory drugs की कैटेगरी में है कि जैसे कि आइबुप्रोफेन है और एस्पिरिन, कि जो non steroidal anti inflammatory drugs के क्लास हम मेनली कहते हैं। एंड ये क्या करता है, पेन तो कम करता ही और साथों साथ जो हमारी बॉडी के अंदर स्वेलिंग होता है, सूजन वगैरह होती है, उसको भी कम करके अपनी एक्शन देते हैं। Mild opiate pain killer such as codeine work by blocking the pain messages in our brain and spinal cord. फिर जो माइल्ड ओपिएट्स जो हम कहते हैं, जैसे कि ये कोडिन का जो एग्जाम्पल हम लेते हैं, तो कोडिन क्या करेगा कि जो ब्रेन तक मैसेज जाते हैं, स्पाइनल कॉर्ड तक मैसेज जाते हैं, तो वो मैसेज जो होते हैं पेन रिलेटेड वो ब्लॉक कर देगा, blocking the pain messages in our brain and spinal cord. अगर ये ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड के पास समझो कि मैसेज ही नहीं जाएंगे पेन रिलेटेड, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि मुझे कहाँ पे पेन हो रहा है। तो इस तरह से ये PAIN KILLER MEDICINES दवाइयाँ काम करती है। तो analgesics are a medicines that are use to relieve the pain, pain को रिलीव करती है, जिनके कारण उनको पेन रिलीवर मेडिसिन्स भी कहा जाता है। And technically the term analgesic refers to a medication that provide the relief from pain. ये पॉइंट खास समझिए, एनाल्जेसिक का मतलब होता है कि relief from pain without putting you to sleep और making you loss of consciousness. कि आपको जो है वो ऐसा नहीं होता कि जो एनेस्थेसिया के अंदर कॉन्शियसनेस आपकी चली जाती है या फिर पेशेंट को अच्छे से सुला देते हैं कि जिससे उसके ऊपर जो ऑपरेशन हो रहा है, कोई सर्जरी होती है, उसको पता नहीं चलता। बट यहाँ पे जो PAIN KILLERS काम कैसे करती है कि आप जो है वो प्रॉपर कॉन्शियस ही होते हैं और बिना सोए डायरेक्टली आपकी जो बॉडी है उसके अंदर जो पेन के जो सेंसेशन है वो कम पहुंचते हैं, जिसके कारण आपको पता ही नहीं चलता कि आपके बॉडी के अंदर पेन हो रहा है या नहीं। तो इस तरह से ये पेन रिलीवर्स जो है वो बिना किसी पर्सन को, को, अ, अनकॉन्शियस किए डायरेक्टली जो है वो अपनी एक्शन देते हैं।
तो pain relievers are a medicine that reduce और relieve the headache, sore muscles, arthritis और अदर एचीज एंड पेन की जितने भी अलग अलग पेन्स होते हैं कि लाइक आपको सर दर्द हो रहा है, सोर मसल्स की मसल्स के अंदर भी समझो कि पेन हो रहा है आपको, आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है कि जो जॉइंट्स वगैरह है, बोन्स वगैरह के अंदर आपको पेन वगैरह हो रहा है कि जो जॉइंट्स होते हैं बोन्स के वहाँ पे सूजन है, इन्फ्लामेशन है, ईयर के अंदर पेन हो रहा है, टीथ के अंदर कोई पेन हो रहा है, तो सभी के इलाज के अंदर ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। And there are many different pain medicine and each one have a advantage and risk. सभी के कुछ एडवांटेज भी है, सभी के कुछ रिस्क भी है। Some type of pain respond better to certain medicine than other. अब यहाँ पे क्या है कि कुछ मेडिसिन्स जो है वो अपनी एक्शन जो है वो अलग-अलग तरीके से देते हैं और सभी के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं कि जो हम जानेंगे आगे लेक्चर के अंदर। तो एनाल्जेसिक मतलब कि pain killer, reduce the pain. तो उसके एग्जाम्पल हम देखें तो पेरिफेरली एक्टिंग मतलब कि बॉडी के जो अलग-अलग पार्ट्स है वहाँ पे जो इनके एक्शन रहते हैं, जैसे कि सैलिसाइलेट्स के अंदर एस्पिरिन है एंड डाइफ्लूनिसल, तो ये दोनों सैलिसाइलेट्स है कि जो PAIN KILLER के तौर पे काम करते हैं। फिर non steroidal anti inflammatory drugs के अंदर आइबुप्रोफेन आता है कि जिसके ब्रूफेन टैबलेट काफ़ी फेमस है, कीटोरोलक है, नेप्रोक्सेन है और एसिटामिनोफेन मतलब कि जो हम यूज़ करते हैं वो पैरासीटामोल। फिर सेंट्रली एक्टिंग कि जिसके अंदर ये वीक नारकोटिक्स मेडिसिन जो होती है, कुछ के कोडिन कहा जाता है, ऑक्सीकोडोन है, हाइड्रोकोडोन वगैरह, फिर ट्रामाडोल करके है, मॉर्फिन है, बट ये सब मेडिसिन्स बहुत ही कम यूज़ होती है। ज़्यादातर जो पॉपुलर हम कहें तो ओवर द काउंटर डायरेक्टली आपको मिल जाती है वो है ये पेरिफेरली एक्टिंग एनाल्जेसिक मेडिसिन्स। तो नॉन ओपियोइड के अंदर हम देखें तो सबसे पॉपुलर है paracetamol. Some of this are available over the counter और ऑन फ्रॉम PHARMACIST के डायरेक्टली PHARMACIST से आप उनको परचेस कर सकते हैं, मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। और पैरासीटामोल की जो आपको पता है कि जो फीवर में भी यूज़ होता है और साथों साथ वो एनाल्जेसिक भी काम करते थे, मतलब कि एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक दोनों एक्शन है पैरासीटामोल के पास। नॉन स्टेरॉइडल के अंदर हम देखें non steroidal anti inflammatory drugs के अंदर तो एस्पिरिन है, नेप्रोक्सेन है, आइबुप्रोफेन वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं कि जो ओवर द काउंटर बिना प्रिस्क्रिप्शन के डायरेक्टली आपको ये मेडिसिन्स मिल जाते हैं। फिर बात करें एसिक्लोफेनेक की कि जो वो भी एक नसेड क्लास का भी मेडिकेशन है, non steroidal anti inflammatory drug, and it work by blocking the release of certain chemical messengers that cause the pain and inflammation.
कि पेन और इन्फ्लामेशन की जो हम बात करते हैं सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल जितने भी अलग अलग केमिकल मैसेंजर्स होते हैं कि जो ब्रेन तक मैसेज पहुंचाते हैं कि जिससे आपको पता चलता है कि ये जगह पे पेन हो रहा है, उसके सेंसेशन, तो उसको ब्लॉक करता है मेडिसिन्स और साथों साथ जो पेन एंड इन्फ्लेमेशन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो मेडिएटर्स होते हैं उनकी भी एक्टिविटी को कम करता है कि जो रेडनेस एंड स्वेलिंग वगैरह करते हैं। तो इस तरह से ये एसिक्लोफेनेक की जो टैबलेट की जो सस्टेन रिलीज भी टैबलेट भी आते हैं और ये टैबलेट जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं एज अ PAIN KILLER. तो उसके बाद बात करें डाइक्लोफेनेक सोडियम एंड पैरासीटामोल के जो कॉम्बिनेशन में टैबलेट आते हैं, फिनेक प्लस करके जो ये ब्रांड है रेनबैक्सी का, तो ये क्या करेगा कि डाइक्लोफेनेक तो आपको पता है कि पेन रिलीवर है सबसे पॉपुलर, वो भी स्वेलिंग को कम करता है एंड जॉइंट स्टिफनेस वगैरह जो होता है और उसके कारण होने वाला पेन की जो आर्थराइटिस के अंदर मेनली होता है तो उसको भी ये कम करता है। तो डाइक्लोफेनेक एंड एसिक्लोफेनेक दोनों जो है वो सिमिलर मेडिकेशन से। उसके बाद बात करें तो compound pain killers, this is when two different drug are combine into one. दो अलग अलग मेडिसिन एक दूसरे के साथ कॉम्बिनेशन में है, जैसे कि डाइक्लोफेनेक के साथ यहाँ पे पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन में है, फिर यहाँ पे कोडिन फॉस्फेट के साथ कॉम्बिनेशन में है पैरासीटामोल के 15 मिलीग्राम जितना कोडिन फॉस्फेट है और बाकी का 500 मिलीग्राम जो है वो है पैरासीटामोल। तो ये एग्जांपल आपने देख लिया, तो ये भी एक पॉपुलर PAIN KILLER के तौर पर काम करता है। फिर बात करें तो कंपाउंड PAIN किलर्स के अंदर ही जो को कोडामोल करके है, तो को कोडामोल में आप समझो तो एक जो है वो उन्होंने ओपियोइड एनाल्जेसिक लिया है कि जो कोडिन है, और बाकी का जो हम देखें तो non steroid anti inflammatory drug में से पैरासीटामोल जो है वो यूज़ किया हुआ है। तो पेन रिलीवर्स कौन से अलग अलग कंडीशंस में आप यूज़ कर सकते हैं कि समझो कि आपको मसल्स पेन हो रहा है बॉडी के अंदर तो उस वक्त भी ये यूज़फुल रहेंगे। हेडेक हो रहा है मतलब कि सर दर्द हो रहा है, सोर थ्रोट की कंडीशन है और गले में आपको पेन वगैरह हो रहा है, इन्फ्लेमेशन है, वहाँ पे सूजन वगैरह है, तो ऐसे सिम्टम्स को भी ये ट्रीट करता है। ईयर के अंदर आपको पेन हो रहा है, टीथ पेन हो रहा है एंड बैक पेन, तो ये सभी टाइप के पेन के अंदर काफ़ी पॉपुलर साबित होते हैं। तो उनके जो कॉमन इंग्रेडिएंट हम देखें तो पेन रिलीवर ड्रग्स के जो कॉमन इंग्रेडिएंट की जो सॉल्ट कंपोजिशन उनके देखें तो एसिटामिनोफेन के जिनके अंदर पैरासीटामोल मेनली रहता है, आइबुप्रोफेन की जिसके बारे में हमने स्टडी की थी कि ब्रूफेन के जो टैबलेट्स आते हैं, नेप्रोक्सेन के जिसका एलिव करके ब्रांड नेम काफ़ी फेमस है, एसिक्लोफेनिक, डाइक्लोफेनिक एंड डाइसाइक्लोमिन।
हाइड्रोक्लोराइड। तो ये सभी हो गए आपके लिए पॉपुलर एनाल्जेसिक और ये रहे उनके अलग अलग यूज़ की muscles pain, headache, sore throat, ear pain, teeth pain and back pain, ये सभी कंडीशंस में आप उनको यूज़ कर सकते हैं। फिर PAIN KILLERS के मेडिसिन की जो टैबलेट के अलावा हम देखें तो अभी मार्केट के अंदर पॉपुलर जो हम देखें अलग अलग, तो अलग अलग जो फार्मा कंपनीज है उनके स्प्रे भी अब बना रही है कि जैसे कि आपने ये वॉलिनी प्लस वाला स्प्रे देखा होगा, फिर मूव का भी अब स्प्रे जो है वो अवेलेबल है मार्केट के अंदर, फिर वॉलिनी का ये पेन रिलीफ स्प्रे देख सकते हैं, फिर ये सिप्ला का ओमनी जेल करके आप यहाँ पे स्प्रे देख सकते हैं। तो ये बहुत सारे अलग अलग जो स्प्रे की जो एरोजोल कंटेनर्स के अंदर ये अवेलेबल होते हैं मेडिसिन्स कि वो भी एक PAIN KILLER स्प्रे के तौर पे काम करते हैं। उसी तरह से आपने जो देखा होगा तो कॉम्बीफ्लेम के अब जेल्स वगैरह भी अवेलेबल है कि कॉम्बीफ्लेम के जेल के टैबलेट्स तो आते ही है कि जो सनोफी बनाता है तो टैबलेट भी अवेलेबल है। फिर जीएसके का जो प्रोडक्ट है आयोडेक्स, तो आयोडेक्स के अब अल्ट्रा जेल भी अवेलेबल है कि जो PAIN KILLER का काम करते हैं। फिर पेन केयर जेल आती है क्विक रिलीफ, हर्बल रेमेडीज़ भी उसके अंदर मिक्स होती है। फिर वोविनी जेल कर भी, भी अवेलेबल है कि जिसके अंदर डाइक्लोफेनेक रहता है, linseed oil, methyl salicylate, menthol gel वगैरह उसके अंदर होती है। फिर वॉलिनी का तो जेल आपको पता ही है और ये मूव का प्रोडक्ट। अब बात करते हैं उनके SIDE EFFECTS की। तो उनके SIDE EFFECTS क्या होते हैं आपके बॉडी के ऊपर, तो सबसे पॉपुलर SIDE EFFECTS हम देखें तो ये मेडिसिन से कई बार आपको एडिक्शन होता है कि अगर आप लंबे समय तक PAIN KILLERS लेते हैं कि सात दिन या फिर उससे ज़्यादा दिन तक समझे कि आपने PAIN KILLER लिए तो वो आपको करवा सकते हैं एडिक्शन, कि आपको फिर वो लेने का मन ही हो, मन होगा कि भले पेन नहीं है आपकी बॉडी के अंदर तो भी आपको वो मेडिसिन खाने का मन होगा, मतलब कि अब आपके अंदर एडिक्शन हो चुका है। फिर एडिक्शन के बाद समझो कि आप कंटिन्यूसली थर्टी डेज तक उनको यूज़ करते हैं तो वो reduction in brain matter, because ये मेडिसिन की जो असर ये है कि पेन के सेंसेशंस कम करवाती है, कि ब्रेन में से जो रिलीज होने वाले जो केमिकल्स होते हैं उनकी एक्टिविटी को कम करके ये मेडिसिन्स काम करती है। तो ज़्यादा यूज़ करने से रिडक्शन हो सकता है ब्रेन के मैटर्स के अंदर। फिर समझो कि आप और एक्सेसिव यूज़ कर सक करते हैं वन एटी डेज तक, तो हायर चांस ऑफ डिप्रेशन, कि आप जो है वो डिप्रेशन में जा सकते हैं कि अगर आप उसको छः महीने या फिर उससे भी ज़्यादा दिनों तक कंटिन्यूसली यूज़ करते, तो ये SIDE EFFECTS जानना ज़रूरी है। फिर दूसरे SIDE EFFECT हम देखें तो सेडेशन, कि नींद आना, फिर ब्रीथिंग स्लो हो जाना, डिपेंडेंसी आ सकती है, टॉलरेंस हो सकता है आपके बॉडी के अंदर।
एडिक्शन हो सकता है उसका। फिर दूसरे जो जीआई ट्रैक के ऊपर हम SIDE EFFECT देखें तो कॉन्स्टिपेशन हो सकता है आपको, नोजिया जैसा फील हो सकता है, वॉमिटिंग, तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होती है PAIN KILLER MEDICINE से। तो ये था special video lecture about the pain killer medicine. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.